Hi everyone, hope you doing well. So कुछ टाइम पहले हमने Ayush Thakur की VWAP plus price action strategy को अपने चैनल पर बैक टेस्ट किया था। रिजल्ट्स अच्छे थे। If you have not seen that video then definitely check it after this video. So in this video we will see another strategy. Credit for the strategy goes to Ayush Thakur who has a YouTube channel with over 100k subscribers. आप उनका चैनल देख सकते हो स्क्रीन पे। हमारे भी चैनल पे बहुत जल्दी 15k होने वाले हैं। सो अगर आप में से कोई है जिसने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारा कंटेंट भी अच्छा लग रहा है तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी सब्सक्राइब कर दो। उम्मीद कर रहा हूँ ये साल खत्म होने से पहले आप 15k पहुंचा दोगे, पहुंचा दोगे ना। So today's video is part of our famous YouTuber free strategy series where we test strategies provided by your favorite YouTubers and backtest those strategies and calculate the real win rate. जैसे आपको याद होगा लास्ट वीडियो में हमने इनका normal VWAP plus price action strategy को टेस्ट किया था और बोला था कि एडवांस वाला हम बाद में चेक करेंगे। तो ये रहा video. So today we are going to back test another famous strategy which is called advance VWAP plus price action strategy. Screen पे आप देख सकते हो, इस पे इन्होंने दो वीडियो बनाया है। According to Ayush Thakur, this advance VWAP plus price action strategy बहुत सारे लॉसेस कम कर सकते हैं compare to normal VWAP plus price action strategy जो उन्होंने प्रीवियसली प्रोवाइड किया था। देखते हैं ये एडवांस strategy कैसे काम करता है। So as the name suggest, this is a indicator and price action based strategy. इसमें उनका Gap अप थियरी को vwap के साथ उन्होंने कंबाइन किया है और एक ट्रेडिंग strategy बनाया है। इसमें अनलाइक Previous Video आपको vwap के ब्रेक पे एंट्री नहीं लेना है, इसमें आपको प्राइस के पुल बैक पे एंट्री लेना है। हम इस strategy को बोथ Nifty और Banknifty में टेस्ट करेंगे। सिंस ये एक इंडेक्स strategy है तो आप जानते हो कि हम इंडेक्स वाली strategy को फ्यूचर्स के लिए टेस्ट करते हैं। आप वो रिजल्ट देख के आइडिया लगा सकते हो कि ऑप्शन में कैसे काम करेगा। तो इंट्रो के हम strategy पे चलते हैं, जहां हम advance VWAP plus price action strategy from Ayush Thakur को टोटल 100 टाइम्स टेस्ट करेंगे in Nifty and Banknifty और चेक करेंगे कि ये कैसे काम करता है। So hi everyone, this is Praneet from Trader Insight. Let's start the video. सबसे पहले हम ट्रेडिंग व्यू ओपन करेंगे और Nifty और Banknifty प्लॉट करेंगे। सिंपली इधर ऊपर क्लिक करके Nifty या Banknifty सर्च करो, मिल जाएगा। अब इसके बाद टाइम फ्रेम को हम 5 मिनट्स कर देंगे। अभी इंडिकेटर्स में जाके हमें vwap ऐड करना है। सिंपली इधर ऊपर इंडिकेटर्स पे क्लिक करो और vwap सर्च करो तो ये बिल्ट इन वाला आ जाएगा, फुल फॉर्म वाला, इसको ऐड कर दो। फिर सेटिंग्स में जाके इसका बैंड मल्टीप्लायर को अनटिक कर दो और ओके कर दो। इसके बाद वापस ऊपर इंडिकेटर में जाएंगे और Gap डिटेक्टर सर्च करेंगे। ये बिटकॉइन जीसस वाला आएगा, उसे ऐड कर दो।
अब इसके सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको Nifty के लिए इसको 80 रखना है और Banknifty के लिए 160 करना है। रीज़न बीइंग उन्होंने बोला था कि एटलीस्ट डिसेंट Gap होना चाहिए और उनके वीडियो के हिसाब से Nifty में बहुत सारे केस में मिनिमम 40 पॉइंट्स का Gap अप है और Banknifty केस में 80 पॉइंट्स का है। अभी स्क्रीन में Nifty है तो हम 80 कर देंगे इसको सेटिंग्स में। इतना समझो Nifty हो या Banknifty हो उसका एक पॉइंट इसके लिए 2 पिप्स है। So 40 points is equal to 80 pips. अभी लास्ट में हम मूविंग एवरेज ऐड करेंगे। सिंपली ऊपर इंडिकेटर्स में सिंपल मूविंग एवरेज सर्च करो और उसे ऐड कर दो। अब इसके सेटिंग्स में जाके लेंथ को 200 करेंगे, स्टाइल में जाके कलर को वाइट करेंगे और थिकनेस को एज यूजुअल बढ़ा देंगे। सो सेटअप रेडी। चलिए रूल्स फॉर बाय एंट्री देखते हैं। First, previous day close should be above 200 moving average. इससे हमें ये समझेगा कि आज का ट्रेंड बाइंग है। फिर current day open should be a gap down. उसके बाद price should close above the VWAP making a good green candle. फिर price should make a high after this break. At least 2 continuous lower high should be formed without closing below the VWAP after all the above condition are met. ये बेसिकली पुल बैक है। जैसे ही प्राइस VWAP के ऊपर क्लोज होता है और एक हाई बनाएगा, उसके बाद हमें उसका पुल बैक का वेट करना है। पुल बैक एक कैंडल का नहीं चलेगा, मिनिमम 2 कैंडल का पुल बैक होना ही चाहिए। इसके लिए हमने रूल्स में ऐसा लिखा है कि आपको मिनिमम 2 कैंडल्स चाहिए जो लोअर हाइज बना रहे हो without closing below the VWAP. ये केस में आपको 3 पुल बैक कैंडल्स दिख रहा है। Your entry should be before 12। Entry high of the latest pull back candle. अगर 2 पुल बैक कैंडल बनाया है तो आपको सेकेंड कैंडल के हाई पे एंट्री लेना है, और अगर 3 पुल बैक कैंडल बनाया है तो सेम आपको थर्ड कैंडल के हाई पे एंट्री लेना है, and so on. Stop loss, अब स्टॉप लॉस थोड़ा सा ट्रिकी है। उन्होंने अपने रूल्स में बोला है कि स्टॉप लॉस आपको जो लेटेस्ट पुल बैक कैंडल होगा ना उसके लो पे रखना है या फिर स्विंग लो रखना है। जो सुनने के लिए तो सही लगेगा, बट एग्जाम्पल्स देखोगे ना आपको उनके वीडियो में तो आपको ऐसा लगेगा कहीं कहीं पे उन्होंने स्टॉप लॉस कैंडल का लो रखा है और कहीं कहीं पे उन्होंने स्विंग लो रखा है। वो तो एग्जाम्पल देख के उन्होंने बोला है और वो सब्जेक्टिव जैसा हो गया। उनका एक कहना था कि ये सेटअप में आपको लॉसेस बहुत कम होगा, सो हम इसलिए हमने स्टॉप लॉस का थोड़ा रूल मॉडिफाई किया है। Stop loss, uh, last 2 pull back candle लो और max 60 points in case of Nifty and 120 points in case of Banknifty. इससे क्या होगा, आपका स्टॉप लॉस छोटा भी होगा और रूल ऑब्जेक्टिव रहेगा। अब टारगेट इसमें भी दो चीज़ है। उन्होंने स्टार्ट में बोला था कि आपको फोर इस टू वन पे टारगेट बुक करना है। फिर जैसे सेटअप खत्म हुआ तो उन्होंने बोला कि इसको आप पार्शियल प्रॉफिट बुक करोगे तो आपका रिजल्ट बेटर होगा। सो हम भी इसको पार्शियल प्रॉफिट के लिए ही टेस्ट करेंगे। So target 1 would be 2 times the risk, जहां हम अपना 50% प्रॉफिट बुक करेंगे and then we will trail our stop loss to cost to cost. फिर target 2 would be 4 times the risk and we will book the remaining profit once the target hits 4 times the risk. इसमें भी you can only take 1 re entry per day, so max trade would be 2 trade in a day.
सो let's say अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ है बट आपका प्राइस फिर भी VWAP के नीचे नहीं गया है और वापस आपको दो पुल बैक कैंडल बनाया है तो आप वापस उधर री एंट्री ले सकते हो। रूल्स थोड़ा आपको कॉम्प्लिकेट लग रहा होगा। चलिए एक Banknifty में एग्जांपल देखते हैं ताकि वो क्लियर हो जाएगा। यहाँ देखिए प्रीवियस डे का क्लोजिंग 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है और यहाँ एक Gap डाउन हुआ है। सो प्राइस इधर VWAP के ऊपर भी एक गुड ग्रीन कैंडल बना के क्लोजिंग दिया है और एक हाई भी बना है, बट वापस VWAP के नीचे चला गया। फिर वापस VWAP के ऊपर एक गुड ग्रीन कैंडल बना के क्लोजिंग दिया है और एक और हाई बनाया और इधर एक पुल बैक दिया है। ये सेकेंड कैंडल के हाई पे हम एंट्री लेंगे। Stop loss would be last two candles low. Unfortunately this resulted in a loss. कोई बात नहीं, एक और एग्जांपल देखते हैं। यहाँ देखिए प्रीवियस डे का क्लोजिंग 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है और यहाँ पर भी एक Gap डाउन हुआ है और प्राइस इधर VWAP के ऊपर क्लोजिंग दिया है, making a good green candle और हाई भी बना है। यहाँ पर पुल बैक कैंडल तो बनाया है बट हमें एंट्री नहीं मिला और जब हमें एंट्री मिला प्राइस वापस VWAP के नीचे आ चुका है, सो हम एंट्री नहीं लेंगे। फिर कुछ टाइम बाद आप वापस देखोगे ना, प्राइस वापस VWAP के ऊपर क्लोज हुआ है, making a good green candle और हाई बनाया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए वापस पुल बैक दिया है, सो हम ये सेकेंड पुल बैक कैंडल के हाई पे एंट्री लेंगे। Stop loss last two candle low और टारगेट यहाँ हम फर्स्ट टारगेट टू इस टू वन पे बुक करेंगे और सेकंड टारगेट फोर इस टू वन पे बुक करेंगे and this resulted in a win. यहाँ आप देखोगे तो प्राइस कुछ टाइम बाद इधर वापस टू कैंडल का पुल बैक दिया है बट ये ट्वेल्व के बाद हुआ है, सो हम इसे री एंट्री नहीं मानेंगे। Let's assume कि ट्वेल्व से पहले नहीं हुआ होता, सो हम ये सेकेंड पुल बैक कैंडल के हाई पे एंट्री लेंगे। स्टॉप लॉस इस कैंडल का लो रखेंगे, लास्ट टू कैंडल्स का लो, और टारगेट सेम पार्शियल प्रॉफिट हम टू इस टू वन पे बुक करेंगे और रिमेनिंग फोर इस टू वन पे बुक करेंगे, बट ये लॉस हो जाता। बट इस एग्जाम्पल को सिर्फ एक एग्जाम्पल अपन कंसिडर करते हैं और कुछ नहीं। I hope strategy clear है। Before seeing sell rules I would like to give a shout out to Chart Prime who are also today's video sponsor. जिनको नहीं पता, Chart Prime is a custom indicator service. ये बाकी सब इंडिकेटर सर्विस जैसे आपको सिर्फ बाई या सेल के टिप्स देने वाले सर्विसेज नहीं है। इनका गोल उन ट्रेडर पे फोकस्ड है जो अपने ट्रेडिंग करियर के मामले में सीरियस है और इनके टूल्स को एडिशनल कंफर्मेशन की तरह अपने एनालिसिस में यूज़ करेंगे। इनकी एक स्ट्रॉन्ग ट्रेडिंग कम्युनिटी भी है Discord पे, जहां ये लोग ट्रेड आइडियाज़ पोस्ट करते रहते हैं और नए सेटअप्स भी पोस्ट करते हैं। इनके इंडिकेटर्स में आपको काम के और ज़्यादा एक्यूरेट सिग्नल्स मिलते हैं बाकी के ट्रेडिंग सर्विसेज के कंपैरिजन में। रेट भी बाकी सर्विस प्रोवाइडर के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट हाफ ही है, जिसमें ये आपको सिक्स इंडिकेटर्स प्रोवाइड करते हैं with twenty different unique confluence point जो आप अपने एनालिसिस में यूज़ कर सकते हो। Obviously this is not for everyone और मैं आपको गारंटी भी नहीं दे सकता हूँ कि ये आपको हमेशा पैसा बना के देगा, बट इतना तो हम भी जानते हैं कि हम ट्रेडर्स हैं और हम प्रोबेबिलिटी पे विश्वास करते हैं। So I would advise to take their one month subscription and try out their product yourself. और जितने एक्सपेरिमेंटेशन है, बैक टेस्टिंग करना है कर लो, अगर आपको सही लगता है तो ही कंटिन्यू करो, वरना मत करना, कौन फोर्स करता। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, अगर आपने वहाँ से अकाउंट ओपन किया तो आपको फोर्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा।
जिससे आपको इफेक्टिवली ये प्रोडक्ट और सस्ते में मिल रहा है। So if you find it interesting then make sure to check them out. चलिए रूल्स फॉर सेल एंट्री भी देख लेते हैं। Previous day close should be below 200 moving average. इससे हमें ये समझता है कि ट्रेंड सेलिंग का है कि बाइंग का है। यहाँ पर ट्रेंड सेलिंग का है। Current day open should be a gap up. फिर price should close below the VWAP making a good red candle. Price should make a low after this break. At least two continuous higher low should be formed without closing above the VWAP after all the above condition are met. ये भी सेम पुल बैक जैसा ही है कि जैसे ही आपका प्राइस VWAP के नीचे क्लोज होता है और एक लो बनाएगा, उसके बाद आपको एक पुल बैक का वेट करना है। पुल बैक एक कैंडल का नहीं चलेगा, मिनिमम टू कैंडल का पुल बैक होना ही चाहिए। इसलिए हमने रूल्स में डाल दिया है कि आपका दो कैंडल हायर लोज बनाना चाहिए without closing above the VWAP. Your entry should be before 12. Entry would be at the low of the latest pull back candle. अगर दो पुल बैक कैंडल बनाया है तो सेकेंड के लो पे एंट्री लेंगे, अगर तीन पुल बैक कैंडल बनाया है तो थर्ड के लो पे एंट्री लेंगे, and so on. Stop loss by example जैसा ही लास्ट टू पुल बैक कैंडल्स का हाई और max stop loss for Nifty would be 60 and 120 points for Banknifty. इससे स्टॉप लॉस भी छोटा होगा और रूल्स भी ऑब्जेक्टिव होगा। अब टारगेट इसमें भी बाय जैसा ही रखेंगे। आपको target one two times the risk पे बुक करना है और आपको स्टॉप लॉस को कॉस्ट टू कॉस्ट पे लाना है और target two four times the risk. इसमें भी सेम आपको ऊपर जैसा आप एक ही री एंट्री ले सकते हो। So max trade would be two trade in a day. I hope सब समझ रहा है। चलिए इसका भी Banknifty में एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ देखिए प्रीवियस डे का क्लोजिंग 200 मूविंग एवरेज के नीचे है और यहाँ एक Gap अप हुआ है और प्राइस इधर VWAP के नीचे making a good red candle closing दे के एक लो भी बनाया और उसके बाद जस्ट पुल बैक भी दिया। सो ये सेकंड कैंडल के लो पे अब एंट्री लेंगे। Stop loss would be last two candle high and unfortunately this resulted in a loss. कोई बात नहीं, यहाँ देखिए कुछ टाइम बाद प्राइस ने वापस लो बनाया और एक और पुल बैक दिया। So and still price VWAP के नीचे है। सो सेकेंड कैंडल के लो पे हम री एंट्री लेंगे। Stop loss would be last two candle high और फिर फर्स्ट टारगेट यहाँ टू इस टू वन पे बुक करेंगे और बाकी यहाँ फोर इस टू वन पे बुक करेंगे। चलिए I hope strategy clear है। तो इस strategy को चलिए हंड्रेड टाइम्स टेस्ट करते हैं और इसका असली win rate चेक करते हैं। I let you know the full result after the test. चलिए रिजल्ट देखते हैं। So the test are over. जैसे आप देख सकते हो total number of trade was 126, उसमें से 58 are win and 68 was loss. So win rate हुआ 46%. Total gain in an account was 34.12% and max drawdown is minus 6.7%. Continuous win in a row is 7 and continuous lose in a row is also 7. Total duration of the test was 12.9 months.
Before going further, इसमें भी सेम प्रॉब्लम है जो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था, दैट इज इसको आप बैक टेस्ट नहीं कर पाओगे without a premium account, because कि इसमें भी आपको लास्ट नॉर्मल VWAP और Price Action Strategy से भी कंपेयर करोगे ना, उससे भी कम ट्रेड मिलते हैं। टोटल 126 ट्रेड है in last 1 year for Banknifty and Nifty combined. Results आपके सामने हैं। Ultimately strategy is profitable, 34.12% gain with minus 6.7% drawdown is quite good. और RPT is also just 1.71%. Obviously इसका ऑकरेंस बहुत बड़ा इश्यू है, जैसे आप देख सकते हो लास्ट 12.9 मंथ्स में हमें सिर्फ 126 ट्रेड ही मिला है। इसको हमने fixed risk reward equal to 4 के लिए भी टेस्ट किया था और आपको बैक टेस्टिंग रिजल्ट आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा। Gain is lower and drawdown is much higher compared to partial profit वाला, सो हम इसे इग्नोर कर सकते हैं। If you would personally ask me, I think it's a good strategy. आपको आपका रिस्क पर ट्रेड भी बहुत कम है। ओनली प्रॉब्लम है इसका टोटल ड्यूरेशन। उसके अलावा I feel this strategy is pretty solid. Anyways, kudos to mister Ayush Thakur for sharing this strategy with us. As always, जैसे मैं आपको बोलता हूँ, सीधा मेरी बात या किसी की भी बात आपको ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करना है। हर strategy को आपको पहले खुद टेस्ट करना है और फिर डिसाइड करना है कि strategy कैसे काम करता है। So I add this strategy in the Google sheet, link in the description, and this takes the 12th position in the list. You can check the list and review और rewatch any specific strategy you like. So guys, if you like the video, please support us by subscribing to the channel and hitting the bell notification, and do like the video and share the video. And make sure to check out Chart Prime, link will be in the description, जहाँ से आपको 40% ऑफ मिलेगा उनके मंथली प्लान्स में। और अगर आप हमको सपोर्ट करना चाहते हो तो आपको UPI ID स्क्रीन पे दिख रहा होगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मैं ज़ीरोधा का लिंक डाल दूंगा, हमसे अकाउंट बना के आप थोड़ी चैनल की हेल्प कर सकते हो। और अगर आपको ये Backtesting sheet चाहिए तो हमने इसे ऑलरेडी हमारे चैनल पे शेयर किया है, आपको एक वीडियो सजेस्ट हो रहा होगा, आप वो चेकआउट करना, आपको मिल जाएगा। प्लीज़ कमेंट में आपके फीडबैक दीजिए और कौन सी strategy आप चाहते हैं कि हम बैक टेस्ट करें अपने फ्यूचर वीडियोस में, ये भी ज़रूर बताना। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट देख सकते हो और दूसरी स्ट्रेटेजीज के वीडियोस भी देख सकते हो। All the social media links will be in the description. Please follow us and show your support. More awesome contents are on the way. So see you next time.